हेलो एवरीवन, तो आज की रेसिपी के लिए हम यूज़ कर रहे हैं एक कप बॉइल्ड काले चने, जिन्हें मैंने पानी में अच्छे से नमक डालकर इसको बॉईल कर लिया था। इसके अलावा हम ले रहे हैं एक बड़े साइज़ का आलू, ये बॉइल्ड आलू है, दो छोटे प्याज, दो बड़े साइज़ के टमाटर, एक हरी मिर्च, एक इंच अदरक का टुकड़ा और सात से आठ गार्लिक क्लोव्स। तो रेसिपी शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप प्याज लहसुन नहीं खाते तो भी आप इस रेसिपी को बना सकते हैं। बस आप इसमें लहसुन प्याज की जगह अदरक और थोड़ी सी हींग की क्वांटिटी को बढ़ा दीजिएगा। ये प्याज और लहसुन के फ्लेवर को अच्छे से कॉम्पनसेट कर देता है। तो चलिए सबसे पहले हम टमाटर, अदरक, हरी मिर्च और गार्लिक यानी कि लहसुन को एक साथ मिक्सी में डाल के प्यूरी कर लेते हैं अच्छी से। तो हमारी प्यूरी प्रिपेयर हो चुकी है, आप देख सकते हैं। तो चलिए झटपट से शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम कढ़ाई को गैस पे रखेंगे और इसमें डालेंगे हम दो टेबलस्पून बेसन। और इस बात का बहुत ध्यान रखिएगा कि आपके गैस का फ्लेम एकदम लो पे हो और इसे कंटिन्यूस स्टर करते हुए हम इसे रोस्ट करेंगे तब तक जब तक कि इसमें से एक अच्छा अरोमा नहीं आने लगता। लेकिन इस बात का ध्यान रखिएगा कि हमें इसका कलर बिल्कुल चेंज नहीं करना है। तो मुझे बेसन को रोस्ट करते हुए एक से दो मिनट हो चुका है, आप देख सकते हैं इसका कलर बहुत ज़्यादा चेंज नहीं हुआ है, लेकिन इसमें से एक नाइस अरोमा आना शुरू हो गया है। तो इस स्टेज पर गैस को ऑफ करेंगे और बेसन को सेपरेट प्लेट में ट्रांसफ़र करेंगे। तो अब दोबारा से गैस पर कढ़ाई को रख के गरम करेंगे और इसमें डालेंगे हम vegetable oil around six to seven tablespoon. इसमें ऑयल की बिल्कुल कंजूसी नहीं करेंगे क्योंकि इसमें थोड़ा सा ऑयल ज़्यादा जाता है, तो हम कोई सा भी वेजिटेबल ऑयल यूज़ कर सकते हैं इसमें। इनफैक्ट मस्टर्ड ऑयल भी अच्छा लगता है। तो हमारा ऑयल गर्म हो चुका है, इसमें हम डालेंगे एक पिंच हींग और एक टेबलस्पून जाएगा इसमें ज़ीरा। अगर आप प्याज लहसुन नहीं खाते हैं तो इसमें हींग की क्वांटिटी को थोड़ा ज़्यादा बढ़ा दीजिएगा, ये प्याज लहसुन के फ्लेवर को कॉम्पनसेट करता है। तो हमारा ज़ीरा गर्म हो चुका है, तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ हमारी बारीक कटी हुई प्याज और इसे हम सौते करेंगे जब तक तब तक कि इसका कलर हल्का सा चेंज नहीं हो जाता। तो आप देख सकते हैं हमारे अनियंस का कलर थोड़ा सा चेंज हो गया है, ये हल्के से ट्रांसपेरेंट हो गए हैं। तो अब हम इसमें डाल रहे हैं हमारी फ्रेशली प्रिपेयर्ड प्यूरी मिक्स और इसे हम हाई फ्लेम पर कांस्टेंट स्टर करते हुए एक मिनट तक कुक करेंगे ताकि हमारा जो गार्लिक का फ्लेवर है वो इसमें अच्छे से आए और इसका कच्चापन भी दूर हो जाए।
तो हमें एक मिनट हो चुका है कुक करते हुए, आप देख सकते हैं हमारे इस मिक्स ने ऑयल रिलीज़ कर दिया है। तो अब बारी है इसमें सीजनिंग की। तो सबसे पहले हम इसमें डालेंगे नमक। मैं डाल रही हूँ अराउंड वन टीस्पून नमक। नमक थोड़ा सा देख के डालिए क्योंकि बॉईल करते वक्त चने में भी नमक डाला था। अराउंड वन फोर टी स्पून हल्दी, हाफ टी स्पून डालेंगे हम इसमें रेड चिली पाउडर। अगर आप मिर्च कम खाते हैं तो आप कश्मीरी लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। साथ ही में मैं डालूँगी इसमें अराउंड वन टेबल स्पून धनिया पाउडर और इन सब चीज़ों को एक साथ मिक्स करते हुए करीब थर्टी टू फोर्टी सेकेंड के लिए हम अच्छे से कुक कर लेंगे ताकि हमारे स्पाइसेस अच्छे से कुक हो जाएं। तो करीब थर्टी सेकेंड हो चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे हमारा रोस्टेड बेसन और इन सब चीज़ों को एक साथ मिक्स करते हुए कुक करेंगे मीडियम फ्लेम पर। हमें इसे कांस्टेंट स्टर करते हुए कुक करना है ताकि सारे फ्लेवर्स एक साथ अच्छे से इनकॉर्पोरेट हो जाएं। इस बात का ध्यान रखें, इसे कांस्टेंट चल स्टर करते हुए हमें इसे कुक करना है। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ around four to five tablespoon of पानी और हम इसे लगातार चलाते हुए कुक करेंगे क्योंकि अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो ये जो मिक्स है वो नीचे से स्टिक हो जाएगा बेस से और ये मसाला जल जाएगा। तो इस बात का ख़ास ध्यान रखना है कि हमारा जो ये स्पाइस मिक्स है ये जले नहीं, इसे कांस्टेंट स्टर करते रहे हैं। लेकिन एक बात का और ध्यान रखिएगा कि हमें इसे तब तक कुक करना है जब तक कि ये ऑयल रिलीज़ ना कर दे। वैसे हमने इस मसाले के मिक्स में बेसन डाला है जिसकी प्रॉपर्टी होती है ऑयल को अब्जॉर्ब करना, तो ये बाकी मसालों के कंपैरिजन में थोड़ा कम ऑयल रिलीज़ करता है, लेकिन ये ऑयल रिलीज़ करता ज़रूर है। तो इसलिए हम इसे ध्यान से एकदम कांस्टेंट स्टर करते हुए ही कुक करना है। तो मुझे तीन से चार मिनट हो चुके हैं इसे स्टर करते हुए। आप देख सकते हैं हल्का हल्का सा ऑयल आना शुरू हो गया है। तो इसे मैं एक मिनट तक और अच्छी तरह से स्टर करूँगी ताकि ये जो मिक्स है वो और अच्छे से रोस्ट होके रिलीज़ करे ऑयल को। तो आप देख सकते हैं हमारे इस मिक्स ने अच्छे से ऑयल रिलीज़ कर दिया है, आपको ऑयल दिखाई दे रहा होगा। तो अब इस स्टेज पे मैं इसमें डालूंगी बॉइल्ड काले चने और साथ ही में मैं इसमें डालूंगी अराउंड दो से तीन कप पानी और इसे अच्छी तरह से मैं मिक्स कर लूँगी ताकि हमारा जो बेसन और स्पाइसेस का मिक्स है वो पानी में अच्छे से डिज़ोल्व हो जाए और इसमें कोई लम्स ना रहे। तो इसे कांस्टेंट स्टर करते हुए मिक्स करेंगे। आप देख सकते हैं अच्छी तरह से मैं इसे मिक्स कर रही हूँ। इसे एकदम अच्छे से हमें मिक्स करना है, इसमें एक भी लम्प नहीं रहना चाहिए, इस बात का ध्यान रखें। और अब मैं इसमें डालूंगी हमारा जो बॉइल्ड आलू है कट करके।
आप पीसेस अपने हिसाब से छोटे या बड़े रख सकते हैं। और अब मैं इन सबको एक साथ अच्छी तरह से मिक्स करूँगी ताकि सारे फ्लेवर्स आपस में घुल मिल जाएं अच्छी तरह से। तो अब इस पर लिड लगाकर बिल्कुल लो फ्लेम पर करीब 15 से 20 मिनट के लिए हम कुक होने के लिए छोड़ेंगे एकदम अच्छे से। तो 15 मिनट हो चुके हैं, चलिए चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं हमारी सब्ज़ी का कलर कितना अच्छा है और ये थोड़ी थिक भी हो चुकी है। आप देख सकते हैं इस तरह की कंसिस्टेंसी है हमारी सब्ज़ी की। तो ये बिल्कुल रेडी है अब। तो अब इसे फिनिश करने के लिए हम इसमें डालेंगे अराउंड हाफ टी स्पून गरम मसाला और साथ ही में मैं इसमें डालूंगी five to six tablespoon coriander leaves यानी कि धनिया पत्ती, और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। धनिया डालने से इसे एक फ्रेशनेस ऑफ फ्लेवर तो मिलेगा ही, साथ ही में इसका कलर भी बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाता है। तो आप देख सकते हैं ये कितना अच्छा लग रहा है। तो ये बिल्कुल रेडी है सर्व करने के लिए। तो चलिए इसे सर्व करते हैं। सो फ्रेंड्स, हमारी सब्ज़ी ऑलमोस्ट रेडी है सर्व करने के लिए, मगर उससे पहले एक छोटी सी टिप आपके साथ शेयर करूंगी कि हमारी जो सब्ज़ी है इसकी ग्रेवी अच्छी थिक होती है। ये नॉर्मल चने की सब्ज़ी की तरह से नहीं होती जिसमें चने अलग होते हैं और ग्रेवी अलग होती है। इसमें ऐसा नहीं होता, इसमें ग्रेवी अच्छे से थिक रहती है। लेकिन इसमें सिर्फ एक छोटी सी बात यह है कि जब ये सब्ज़ी ठंडी हो जाती है तो इसकी ग्रेवी थोड़ी और थिक हो जाती है क्योंकि इसमें हमने बेसन डाला है। तो जब भी आप इसे रीहीट करें इसमें थोड़ा सा पानी अपने अकॉर्डिंग ऐड कर दें ताकि इस सब्ज़ी को गर्म करने में आसानी होती है और साथ ही में इसकी ग्रेवी भी थोड़ी पतली हो जाएगी। तो इसके साथ सिर्फ एक बात का ध्यान रखना पड़ता है कि हमें थोड़ा सा हीट करते वक्त थोड़ा सा पानी डालना पड़ता है। लेकिन अच्छी बात यह है कि आप इसे कितनी भी बार रीहीट करेंगे इसके टेक्सचर में बहुत ज़्यादा अंतर नहीं आता। तो आप इसे बार-बार रीहीट कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा से पानी के साथ। सो फ्रेंड्स, हमारा गर्मा-गर्म चना मसाला बिल्कुल रेडी है सर्विंग के लिए। मैं सर्व कर रही हूँ थोड़े से धनिए की गार्निश के साथ। आप देख सकते हैं कितना टेम्पटिंग है। ये बहुत टेस्टी लगता है चपाती, पराठे, नान या फिर पूड़ी के साथ। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो इसे ज़रूर लाइक कीजिएगा और आप मेरे आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि हम हर रोज़ नई-नई रेसिपीज़ ला सकें। तो आज के लिए बस इतना ही। कल मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Till then, goodbye.